नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को 15 मिनट का H double I T workout यानी कि हाई इंटेंसिटी इंटरवल ट्रेनिंग के बारे में बताऊंगा और ये full body वर्कआउट्स बताऊंगा जिससे आप लोगों की पूरी बॉडी लीन होगी और साथ ही आप लोगों को मिलेगा एक टोन्ड फिगर और लीन बॉडी तो मिलेगी, टोन्ड फिगर मिलेगा और साथ ही आप लोग हेल्दी भी रहेंगे। तो ये सभी वर्कआउट्स जो हैं आप लोग सुबह उठकर कर सकते हैं और सभी वर्कआउट्स का जो टाइम ड्यूरेशन है वो फोर्टी सेकंड्स का मैंने रखा है एज यूजुअल। और साथ ही आप लोगों को पता है कि इन सभी वर्कआउट्स के बीच में थोड़ा सा गैप भी देना ज़रूरी है, तो 10 सेकंड का मैंने इसमें गैप दिया है। तो ये full body workout है जिसमें आप लोगों का पूरी बॉडी जो है वो नरिशमेंट होगी। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो workout है उसमें आप लोगों को कैसे करना है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सीधे खड़े हो जाइए और उसके बाद में पैरों को, दोनों पैरों के बीच में आप लोग गैप रखिए। अब आप लोगों को एक हाथ को टर्न करते हुए लेफ़्ट साइड की मुड़ना है और दूसरी बार आप लोगों को राइट साइड की ओर मुड़ना है। हाथ जो है दूसरे हाथ की ओर लेकर जाना है। इसमें आप लोग ध्यान रखिए कि आप लोग जब टर्न हो तो आप लोगों की कमर जो है वो जो है वो टर्न होनी चाहिए। तो ऐसा करने से आप लोगों का जो एक्सटर्नल ऑब्लिक्स मसल्स जो है वो फैट रिड्यूस होता है, स्टिफनेस की प्रॉब्लम दूर होती है और साथ ही आप लोगों का स्ट्रेचेस जो है वो कंप्लीट हो जाता है। दूसरा workout में जाने से पहले हम लोग जो है 10 सेकंड का रेस्ट ले लेते हैं और रेस्टिंग टाइम जो है वो आप लोगों के लिए है, आप लोग कुछ भी कर सकते हैं, गाने सुन सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। दूसरा workout आप लोगों के लिए है, इसमें आप लोगों को प्लांक पोजीशन लेनी है। उसके बाद में आप लोगों को नेक्स्ट अपनी जो घुटना है उसको मोड़ते हुए अपने हाथों की ओर लेकर आना है और इससे आप लोगों की रेक्टस एब्डोमेन बहुत ज़्यादा इंगेजमेंट रह इंगेज रहती है। साथ ही आप लोगों का जो ग्लूट्स मसल्स हैं वो भी इंगेज रहते हैं। तो अगर आप लोगों को बॉडी को लीन करना है तो ये workout आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। साथ ही ये workout आप लोगों को, आप लोगों के cardio को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। तो अगर आप लोगों को cardio स्ट्रॉन्ग बनाना है, ग्लूट को स्ट्रॉन्ग बनाना है, बेली फैट को रिड्यूस करना है तो ये workout आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब आप लोगों को फिर से मिल जाता है रेस्टिंग टाइम आप लोगों का आ चुका है, तो रेस्ट आप लोगों को करना है और वो भी दस सेकंड का रेस्ट है। दस सेकंड के रेस्ट के बाद हम लोग चलते हैं दूसरे तीसरी workout की ओर। तीसरे workout में आप लोगों को नॉर्मल प्लांक पोजीशन में रहना है और ये हाई प्लांक पोजीशन है। हाई प्लांक पोजीशन जो है आप लोगों के हाथों को टोन बनाने में आप लोगों की मदद करता है। आप लोगों की हथेलियों में कोई पेन नहीं होना चाहिए, पहले से कोई अर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए हाथों में, तो ध्यान रखना, workout करने से पहले फिजियोथेरेपिस्ट की सलाह ज़रूर लेना चाहिए। एकदम स्ट्रेट पोजीशन में आप लोगों को रहना है, तो स्पाइन जो है वो आप लोगों को सीधी रखनी है इसमें, जैसा कि वीडियो स्क्रीन पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है। और इसमें आप लोगों की रेक्टस एब्डोमेन भी बहुत ज़्यादा इंगेज रहती है, आप लोगों की थाइस मसल्स भी बहुत ज़्यादा इंगेज रहती हैं, तो ये दोनों ही मसल्स जो हैं वो आप लोगों की इसमें टोंड बनती हैं। नेक्स्ट workout है, workout करने से पहले थोड़ा सा रेस्ट है, दस सेकंड का रेस्ट है।
और हम अब हम लोग चलते हैं फोर्थ workout पर। ये रेजिस्टेंस ट्रेनिंग workout है। इसमें आप लोगों को पुशअप्स लगाने हैं टाइप्स में और आप लोगों के हाथ जो है वो बाइंड अप होने चाहिए। ऐसे नहीं है कि आप लोगों को थोड़ी बहुत ऊंचाई पर होने चाहिए, जैसे कि डंबल लेकर अगर आप लोग पुशअप्स करते हैं तो आप लोगों को बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। इसमें आप अगर आप लोग देखें कि जो वुमन कर रही है पुशअप्स, उसमें आप लोग देखें कि जो स्पाइन है वो एकदम सीधे है, जो ग्लूट्स है वो ऊपर की ओर उभरे हुए हैं, पैर एकदम सीधे हैं और पंजे जो हैं उस पर पूरा का पूरा फोकस है। तो हाथों की जो मसल्स है वो भी टोन्ड होती है, रेक्टस एब्डोमेन भी इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। तो बॉडी को टोन्ड बनाना है तो पुशअप्स जैसी exercise भी छोड़नी नहीं चाहिए। हाई इंटेंसिव इंटरवल ट्रेनिंग के अंदर आप लोगों को टोटल बॉडी weight loss जो है वो किया जा रहा है। हर एक workout के बाद में 10 सेकंड का रेस्ट है, उसे आप लोग लेना नहीं भूलें। अब हम लोग करते हैं प्लांक अप एंड डाउन। और अप एंड डाउन प्लांक में आप लोग ये देखिएगा कि आप लोगों की जो बाइसेप्स मसल्स हैं और ट्राइसेप्स मसल्स हैं वो कितनी ज़्यादा एक्टिवेट इस exercise में हो रही हैं। साथ ही आप लोग जो हैं एक cardio workout भी इसमें कंप्लीट कर लेते हैं और ये भी 40 सेकंड्स के लिए आप लोगों को करना है। इसमें हाथों की जो बाइसेप्स की मसल्स है वहाँ का जो फैट है वो रिमूव होता है। और अगर हम लोग देखें तो रेक्टस एब्डोमेन भी इसमें इंगेज रहती है और स्पाइन जो है वो आप लोगों को इसमें सीधी रखनी है, ऐसा नहीं है कि आप लोग टेढ़ी रखें उसमें स्पाइन। तो इतनी बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। तो ये 40 सेकंड्स कंप्लीट हो जाते हैं। नेक्स्ट workout में हम लोग चलते हैं, उससे पहले हम लोगों को लेना है 10 सेकंड का रेस्ट। रेस्टिंग टाइम में कुछ भी कर सकते हैं, आराम कर सकते हैं, बॉडी मसल्स को थोड़ा बहुत आराम भी देना चाहिए। नेक्स्ट workout आप लोगों के लिए है और इस workout में आप लोगों को कोई भी बात नहीं है कि सिक्स्थ workout आप लोगों को करना नहीं करना है, ये तो आप लोगों को करना ही है, क्योंकि स्क्वाट से अच्छा कोई exercise आप लोगों को जो है नहीं मिलेगा। स्क्वाट एक बहुत अच्छी exercise है ग्लूट्स के लिए और आप लोगों की थाइज मसल्स के लिए। तो थाइज का स्ट्रॉन्ग होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ग्लूट्स का स्ट्रॉन्ग होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि आप लोगों को बुढ़ापे तक जो है वो नीज़ में प्रॉब्लम ना हो। तो पेल्विक पोर्शन में ब्लड फ्लो जो है वो अच्छा रहता रहे, आ, साथ ही आप लोगों का जो डाइजेशन है वो भी इम्प्रूव होता रहे, मेटाबॉलिक रेट भी इंक्रीज रहती रहे। तो ये exercise S double I T training जो है वो टोटल बॉडी फैट लॉस के लिए आप लोगों को बताई जा रही है, ताकि आप लोगों का टोटल बॉडी वेट जो है वो लूज़ हो और आप लोग स्लिम फिट दिखें, हेल्दी दिखें, खुश दिखें। नेक्स्ट workout जो है आप लोगों के लिए स्कैटर टॉय टच है। तो इसमें आप लोगों को स्कैटर वॉक करनी है और साथ में टॉयज़ जो हैं आप लोगों की जो पैरों की जो उंगलियां हैं उनको आप उसमें टच करना है। ये भी आप लोगों के 40 सेकंड्स का ही workout है और इसमें दोनों हाथ जो है वो आप लोगों को एकदम फ्लैट पोजीशन में रखने हैं, जैसा कि वीडियो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। अब झुकते हुए आप लोगों को दूसरे पैर की जो है जस्ट अल्टरनेटिव लेग्स की आप लोगों को जो उंगलियां हैं वो टच करनी है और एक पैर जो है इसमें आप लोगों का पीछे जाएगा।
जो पैर आगे रहेगा उसकी अंगुलियाँ आप लोगों को टच करनी है और जो पैर पीछे की ओर जा रहा है आप लोग देखिए वो आप लोगों को जस्ट उसके क्रॉस में लेकर जाना है। तो ये workout भी आप लोगों का कंप्लीट होता है और उसके बाद में आप लोगों के पास आ जाता है दस सेकंड का रेस्ट। रेस्टिंग टाइम है तो रेस्टिंग टाइम में आप लोग थोड़ा सा हेल्दी रहिए, खुश रहिए और इसके बाद में हम लोग नेक्स्ट workout पर चलते हैं। ये भी 40 सेकंड्स के लिए आप लोगों को करना है और एट exercise में अगर आप लोग देखें तो फॉरवर्ड बैंड हो रही है महिला और इसमें आप लोगों को थ्री टैप जो है वो जस्ट सरफेस पर करने हैं। एक बार के लिए आप लोग लेफ़्ट लेग की ओर जाएँ, दूसरी बार आप लोग दोनों लेग्स के बीच में मिडल में टैप करें और तीसरी बार आप लोग जो हैं राइट साइड वाले पैर की ओर टैप करें। जब आप लोग खड़े रहें तो आप लोग अपनी कमर के जस्ट बैक साइड में आप लोग हाथ लगाएँ। इससे क्या होगा, जब आप लोग इस प्रकार पोजीशन में लेंगे तो आप लोगों के पेल्विक पोर्शन में ब्लड फ्लो बढ़ेगा। इससे क्या होगा कि आप लोगों का डाइजेशन इंप्रूव होगा और आप लोग जो हैं हेल्दी रहेंगे और इम्प्रूव आप लोगों की थाई मसल्स भी होंगी। तो टोन्ड होगी आप लोगों की थाई मसल्स और आप लोगों के ग्लूट्स। अब आप लोगों को फिर से मिल जाता है दस सेकंड का रेस्ट। रेस्टिंग टाइम में आप लोग अपनी बॉडी को चेक कर सकते हैं। और नेक्स्ट workout है आप लोगों के लिए हाई इंटेंसिटी इंटरवल ट्रेनिंग का बेस्ट workout, जो कि नाइन्थ exercise है हाई नी। इसमें आप अगर आप लोग देखें कि आप लोगों को 40 सेकंड्स के लिए हाई नी करनी है और जो लोग हैवी वेट हैं, ज़्यादा बहुत ज़्यादा वज़न में हैं, तो वो अपनी नीज़ को जस्ट अपने चेस्ट की ओर जब लाते हैं तो वो तेज़ गति के साथ नहीं लाएँ, क्योंकि वो 40 सेकंड तक नहीं कर पाएँगे। धीरे धीरे हल्के हल्के हाथ, हल्के हल्के पैरों से अपने जो है वो जंप करना है। अगर आप लोग जंप भी देखें तो इसमें आप लोगों के जो पैर के जो तलवे होते हैं वो देखिए उसी के बेसिस पर ही जो है हाई नी की जाती है। ऐसे नहीं है कि आप लोगों को पूरा का पूरा जो पैर का पंजा है वो रखना है सरफेस के ऊपर, सिर्फ आगे का हिस्सा जो है वही जो है मूव करता है इसमें। तो इससे भी आप लोगों की बॉडी टोन्ड होती है। नेक्स्ट में आप लोगों के पास आराम मिल जाता है दस सेकंड का और अब आप आगे चलते हैं नेक्स्ट workout में। इसके बाद में मैंने एक नया जो है workout जो है वो दसवीं exercise जो है वो सेम डाली है आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग जो है, आप लोगों की जो स्पाइन है, आप लोगों की जो ग्लूट्स हैं वो ठीक रह सकें। तो दसवीं exercise जो है वही फॉरवर्ड बैंड थ्री टैप है, जो कि आप लोगों को चालीस सेकंड के लिए फिर से करनी है। और ऐसा करने से आप लोगों का क्या होगा कि आप लोगों की जो डाइजेशन है मैं वो इम्प्रूव करना चाहता हूँ, ताकि आप लोगों का बेली फैट जल्दी रिड्यूस हो, जो आप लोग कुछ खाएं वो जल्दी से जल्दी एब्जॉर्ब हो, वहाँ के एंजाइम जो है वो ज़्यादा एक्टिवेट हों। तो ये exercise आप लोग सुबह उठकर करेंगे तो आप लोगों की स्ट्रेचेस भी exercise जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो ये चालीस सेकंड चालीस सेकंड के लिए दो बार कर सकते हैं आप लोग। उसके बाद में आप लोगों के पास आ जाता है रेस्ट, तो दस सेकंड का आप लोगों को फिर से रेस्ट मिल जाता है। रेस्टिंग टाइम जो है आप लोगों की बॉडी को आराम देने के लिए होता है, तो आराम दीजिए। नेक्स्ट workout हम लोग करते हैं डंकी किक। डंकी किक में आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को नॉर्मल टेबल टॉप पोजीशन लेनी है, जैसे कि आप लोगों को दोनों घुटने जो हैं वो सरफेस पर रहते हैं, यानी कि मैट पर आप लोगों को रहने हैं। दोनों हाथों की जो हथेलियां हैं वो भी आप लोगों की मैट पर रहती हैं। इसमें एक पैर जो है वो आप लोगों का मूव करता है फोर्टी सेकंड्स के लिए आप लोग जो है घुटना मुड़ा हुआ रहना चाहिए। अब घुटने जो जस्ट आप लोगों को जो टर्न करना है, जो टर्निंग पॉइंट रहेगा वो ग्लूट रहेगा, यहाँ पर घुटना नहीं रहेगा, ग्लूट रहना है। तो ग्लूट से आप लोग जो है अपने पीछे की ओर जो है किक लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसे हम लोग बोलते हैं डंकी किक। जैसा कि अगर आप लोग लेफ्ट लेग के साथ किक लगा रहे हैं तो सेम सिमिलर exercise आप लोग राइट लेग के साथ भी करें। और ऐसा क-, ये exercise करने के बाद आप लोगों को मिल जाता है फिर से 10 सेकंड का रेस्ट। 10 सेकंड का रेस्ट जो है वो कंप्लीट करने के बाद आप लोग एक पूरा का पूरा वेस्ट मूव जो है वो लगाएं। पूरा फुल वेस्ट सर्कल जो है आप लोगों को करना है। इसमें आप लोगों को क्या करना है, दोनों पैरों के बीच में थोड़ा सा गैप रखें और उसके बाद में अपने दोनों हाथ कंधों पर रखें और अब अपनी कमर को एक, कमर से आप लोगों को एक पूरा का पूरा सर्कल जो है वो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज लगाना है। ऐसा आप लोगों को 20-20 सेकंड के लिए आप लोग कर सकते हैं, 40 सेकंड में। तो इससे क्या होगा, जो कमर की जो साइड की जो चर्बी होती है वो आप लोगों की रिमूव होने में आप लोगों को मदद मिल जाती है। तो 40 सेकंड आप लोग इस वेस्ट सर्कल को भी दें ताकि आप लोगों की एक शेप जो है वो अच्छी तरीके से बन सके। बॉडी शेप को बनाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब आप लोगों के पास आ चुका है 10 सेकंड का आराम और आप लोग आराम कीजिए, रेस्ट कीजिए, खिलखिलाइए, हंसिए। अब आप लोगों के पास आ जाता है प्लांक वॉक। प्लांक वॉक आप लोगों को कैसे करनी है, आप लोगों को जस्ट प्लांक पोजीशन लेनी है, उसके बाद में आप लोगों को जस्ट लेफ्ट एंड राइट जो है वो मूव करना है। इससे क्या होगा, इससे आप लोगों की जो है इंगेज जो रहेगी वो रेक्टस एब्डोमेन रहेगी, ग्लूट्स अच्छे रहेंगे, आप लोगों की हैमस्ट्रिंग मसल जो है वो इंगेज रहेगी, हाथों की जो बाइसेप्स की जो चर्बी है वो रिड्यूस होगी। तो आ, इससे आप लोगों को आ, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गनेस भी महसूस होगी। अगर आप लोग ये करते हैं, आप लोगों के हाथों में जो है वो एक ताकत सी आ जाती है ऐसा workout करने से। तो ये workout भी आप लोग जो है 40 सेकंड के लिए करें तो आप लोगों को एक इम्प्रूवमेंट जो है वो नज़र आने लगेगा। अब आ, फिर से आ जाता है 10 सेकंड का रेस्ट। 10 सेकंड का रेस्ट ले लीजिए और जैसा कि मैंने कहा कि रेस्ट में आप लोगों को आराम करना ज़रूरी है। और नेक्स्ट workout हम लोग चलते हैं, यानी कि आप लोगों का है नंबर कौन सा workout है, ये चौदहवां workout है। इसमें आप लोगों को साइड बैंड होना है। साइड बैंड जो है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है स्ट्रेचेस करना। पहले आप लोग लेफ्ट साइड की ओर स्ट्रेचेस करें, फिर आप लोग राइट साइड की ओर स्ट्रेचेस करें। चाहे मन करें तो आप लोग राइट साइड पहले भी कर सकते हैं और लेफ्ट साइड बाद में भी कर सकते हैं। तो 40 सेकंड के लिए आप लोगों को करना है। इससे क्या होगा, आप लोगों को सपोर्ट भी देना है। जैसे कि अगर आप लोग ये वीडियो देखें तो महिला जो है अपनी कमर पर हाथ लगाकर सपोर्ट दे रही है। इससे क्या होगा, आप जब आप लोग लेफ्ट साइड की ओर बैंड हो तो आप लोग देखिएगा जो राइट साइड का जो चर्बी है, साइड का जो चर्बी है वो आप लोगों का स्ट्रेच होता है और स्ट्रेच होने से आप लोगों का वो हिस्सा जो है वो workout करने लगता है, मसल्स जो हैं वो लीन होने लगती है और बॉडी को लीन बनाना ही आप लोगों का एक मेन टारगेट होता है ताकि आप लोग हेल्दी रह सकें। नेक्स्ट यानी कि पंद्रहवा जो exercise है वो आप लोगों को करना है क्रॉस ओवर टचेस, यानी कि आप लोगों को क्या करना है, थोड़ा सा फॉरवर्ड बैंड होकर क्रॉस लेग को आपस में टच करना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आप लोगों की जब आप लोग नीचे की ओर झुकेंगे तो आप लोगों की जो थाइज हैं वो बहुत ज़्यादा जो है दर्द जो है वो पेन करने लगेंगी। इसका मतलब है कि वो काम कर रही है वहाँ पर, ठीक है, जब आप लोग workout करेंगे। लेकिन नॉर्मल नॉर्मल workout ही आप लोगों को करना है, ज़्यादा झुकने की आप लोगों को ज़रूरत नहीं है अगर आप लोग बिगिनर हैं तो। तो अगर आप लोग पैरों को टच करने की आप भी आप लोगों को आदत नहीं है तो धीरे धीरे वो बना लेंगे। जहाँ तक झुका जाए उतना ही आप लोगों को झुकना है। इससे आप लोगों के ग्लूट स्ट्रॉन्ग होंगे, बेली स्ट्रॉन्ग होगी। अब आप लोगों को आ, मिल जाता है दस सेकंड का रेस्ट और फिगर ऐसा चाहिए है तो workout भी ऐसे करने होंगे। अब आप लोगों को करना है नेक्स्ट यानी कि सोलवा workout, और इस workout में आप लोगों को क्या करना है, सिंगल साइड बैंड होना है और फॉरवर्ड लेग को टच करना है। यानी कि आप लोगों को उसी डायरेक्शन में ही जो है, जो लेग्स की डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में ही क्रॉस ओवर नहीं करना है, ओवर टचेस करना है। हाँ, जो लेग है उसी हाथ से उस पैर को की अंगुलियों को आप लोग आपस में टच करना है। तो इसे हम लोग बोल सकते हैं टॉय टचेस भी हम लोग बोल सकते हैं। Forward bend toe touches exercise है जो आप लोगों को 40 सेकंड के लिए करनी है। तो इससे भी आप लोगों की जो साइड बैंड एक्सटर्नल ऑब्लिक्स की जो चर्बी है वो कम होती है और आप लोगों के ग्लूट्स भी अच्छे बनते हैं। नेक्स्ट आप लोगों के workout है, उससे पहले आप लोगों को मिल जाता है 10 सेकंड का फिर से रेस्ट, आराम कर लीजिए और धीरे धीरे workout को कीजिए, रोज़ वीडियोस को ऑन कीजिए और जहाँ तक आप लोगों को पोज करना है वहाँ पर आप लोग पोज कर सकते हैं। अब रिवर्स लंजेस कर लेते हैं 17 exercise के अंदर 40 सेकंड का, और इसमें आप लोगों को जस्ट पीछे की ओर कदम बढ़ाना है और आगे वाला जो घुटना है उसको टर्न करके पीछे वाले घुटने को जस्ट सरफेस से आप लोगों को टच करना है। तो ये लंजेस है और रिवर्स लंजेस भी आप लोगों को करने चाहिए ताकि आप लोगों की जो ग्लूट्स की मसल्स है या हेमस्ट्रिंग मसल्स हैं वो स्ट्रॉन्ग बन सके, मजबूत बन सके, वहाँ पर मसल्स मास बन सके। क्योंकि जब मसल्स काम करती हैं तो ही मसल्स मास जो है वो इम्प्रूव होने लगता है, बनने लगता है। और मसल्स को ज़रूरत होती है प्रोटीन की और एक अच्छे फूड की, वो भी आप लोगों को खाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अगर आप लोग मसल्स को लीन बनाना चाहते हैं, फिगर को एक अच्छा लुक देना चाहते हैं, तो आप लोगों को हेल्दी फूड्स भी फोकस करने होंगे और वर्कआउट्स भी करने होंगे। तो अब आप लोगों को चलते हैं नेक्स्ट workout की ओर, यानी कि आप लोगों का workout नंबर है, कौन सा workout है, 18 नंबर workout है। ये भी 40 सेकंड के लिए करना है और ये साइड बैंड फिर से मैंने इसमें डाल दिया है। और साइड बैंड के साथ आप लोग जो हैं सर्कल को देखिए ऊपर हाथ को उठाकर आप लोग मूव कर रहे हैं, ये workout भी आप लोग कर सकते हैं 40 सेकंड्स के लिए। तो पहले साइड बैंड हो, उसके बाद में सिंपल सा हाथ जो है आप लोग उठाएं, तो इस प्रकार भी आप लोग साइड बैंड कर सकते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट मूव्स हैं जो साइड बैंड के हैं, जो आप लोग अपनी workout रूटीन में डाल सकते हैं।
और 40 सेकंड के लिए कंप्लीट workout जो है साइड बेंड आप लोगों को करना है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और साथ ही अगर आप लोग ultimate health and home remedies को लाइक करते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर आप लोग शेयर करेंगे अपने इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे या व्हाट्सअप पे अपने दोस्त लोगों के बीच जितना आप लोग शेयर करना चाहें उतना ज़रूर शेयर कीजिए। अब हम लोग लास्ट workout की ओर चलते हैं हमारे, और लास्ट workout में है नाइनटीन्थ exercise और इसमें आप लोगों को करना है रिवर्स लंजेस प्लस आप लोगों को नी टू चेस्ट टचेस इसमें आप लोगों को करना है। इसमें सबसे पहली पोजीशन आप लोगों की रिवर्स लंजेस की रहेगी, उसके बाद में आप लोगों को अपनी नीज को यानी कि घुटने को चेस्ट की ओर जो है खड़े होकर लाना है। तो इससे आप लोगों के ग्लूट्स बहुत एक्टिवेट होते हैं, इंगेज रहती है आप लोगों की कोर मसल्स, तो बेली फैट रिड्यूस होता है, ग्लूट्स मसल्स जो है वो स्ट्रॉन्ग होती हैं तो हिप्स का फैट भी रिड्यूस होता है, थाइज मसल्स का, तो टोटल बॉडी जो है workout आप लोगों को इस वीडियो में बताया गया है। दोस्तों कमेंट करना नहीं भूलें, अपने मोबाइल से मोबाइल फ़ोन उठाइए और कमेंट कीजिए जो आप लोगों को अच्छा लगे। धन्यवाद।